आज का ये कारिक्रम कहीं न कहीं आप सभी बच्चों को जो सफल हुए हैं उनके लिए आगे और बड़ी सफलता हासिल करने की कोशिश के लिए एक प्रेणा मात्र है कि एक चोटा सा स्टेज हैं जिसमें आपको सम्मानित किया जाना है और हम आशा करते हैं कि भविस्य में आप कुछ ऐसा करेंगे जिससे इससे भी बड़े सम्मान के अग्जार हो सकते हैं आज का यह सम्मान समारोग देश की सबसे कठिन माने जानी वाली इंजिनियरिंग प्रवेस परिक्षा जेईए एडवांस और जेईए में में सपल हुए छात्रों को पुरश्कृत करने के लिए आयोजित की गई है साथ में जिन बच्चों ने AIPMT के तुरू Medical Colleges में अपना अस्थान बनाया है उनको भी सम्मानित किया जाना है IIT हमारे देश के ही नहीं पुरे विश्यों में जानी जाने वाली उच्च सिख्षा संस्थानों में अबल अस्थान पे है वहां सलेक्ट होना अपने आप में बड़ी पक्र की बात है इस वर्ष करीब तेरह लाक विद्यार्थी पूरे देश में जेई की परिख्षा में सामेल हुए यह अपने आपने पूरे विश्यों में सबसे बड़ी प्रतियोंगी परिख्षा है इन तेरह लाक विद्यार्थियों में से देड़ लाक को प्रथम चरण में सफलता मिली और उन्होंने क्वालिफाई किया जेई एडवांस की परिख्षा के लिए उनमें से करीब जरिये देश के विबिन मेडिकल कॉलेजों में अपना प्रवेश सुनिष्टित किया है उन्हें भी हमारी पूरी पूरी शुब काम ना है वो प्रतियोंगी परिख्षा भी इतनी ही कठिन थी पूरे देश में मेडिकल कॉलेजों में सीटों की संख्या काफी कम है उसकी तुल्ना में प्रतियोंगी परिख्षा की संख्या काफी ज़ादा है इस वज़ा से यह अपने आप में एक कठिन बात हो जाती है कि हम किसी मेडिकल कॉलेज में अपना अस्थान सुनिष्चित कर पाए इन सारी बाधाओं को पार करके दो साल कुछ लोगों ने तीन साल की अटूट मेहनत की और उसके बाद सफलता के इस मुकाम पर पहुंचे वो सही में सम्मान के हगदार है और धन्य हैं उनके माता-पिता उनके रिलिटिफ जिनोंने इस पूरे दो या तीन साल की अव जिनोंने उनके मनोबल को टूटने नहीं दिया और अल्टिमेटली उन्हें सफलता के इस सिखर पर पहुंचाया इतना ही कहना चाहूंगा इसके हमारे एक और विशिस्ट अतिति राजेस मिस्रा साहब पदा चुके हैं जो नगर निगम के अध्यक्ष हैं अब उनका भी सिक्विस्ट करेंगे कि फूलों के साथ कुंका स्वालब करें हमारे माननिये विश्ट के पास समय की कमी है अतहम पुरशकार वितरन समारोग के बाद मोमेंटम के छात्रों ने जो कल्चरल प्रोग्राम तयार किया है वो जारी रहेगा धन्यवाद थैंक्यू